समस्कार दोस्तों वागत है आप सभी का आज देना के 27 सगस 2022 और ये वीडियो का पार्ट 2 इससे पहले हमने पार्ट 1 पुरा किया था अब लंबाई वीडियो की लेंज ज्यादा होने से हम अब पार्ट 2 शुट करेंगे उसका तो चलिए शुरू करते हैं इसमें हम जो मुख्य रूप से चर्चा करने वाले हैं वह इस लेक की है क्योंकि इसे पर हमने दो लेक देख लिए थे मुख्य रूप से और हम यह जो आतंकी फंटिंग पर लगे पूरी तरह से रगाम इस पर हम चर्चा करने वाले हैं क्योंकि य इसमें कुछ महत्वपूर बाते भी है जो कि हमारी से जुड़ी हुई है इसलिए शुरू करते हैं इसको जानते हैं इसमें क्या-क्या समझ्या है जो कि प्रतिस हजग होने की जडऱ्त है जोकि लेकट्थ ने इसमें बताया आए इसलामिक आपवाद है दोस्तों यहां पर उसकी बात की गई है जोकि इसलामिक आपवाद भारत में चट्वाद जमाने के लिए नहीं हद कंडों का उप्योग कर रहा है इसके बारे में यहां पर चर्चा की गई जो पाकिस्तान की खुफी आइजनसी आईएसाई है दोस्तों वो गर्तब तो पुराने हो चले यानि जो पहले आईएसाई करती थी अब वह चीजे पुरानी हो गई है पर इस यानिया आप समझते इसल्मिक स्टेट है जोकि की तुरकी में इसका मुथी रूपसे सिकनीा सटे इसको कहते हैं की तुरकी में इसका मुझ यह यहाँ आपने देखते हैं जो लेख है इसमें भी ज्यादा मौत्वुर्पुर्ण चीज़ा नहीं है सारी नौन प्रृपुर्ण यहाँ और पर देखते हैं इसका मुख्य रूप से जो इस्तान है वो तुर्की में इस्तिते खुरसान प्रांथ में और वहीं पर इसकी आतमवादी गतिविद्या छलती है और इसमें जो दोस्तों अभी रूरूस में प्लेक्टिव पकड़ा गया था वह इसलामिक स्टेट से जुड़ा हुआ था उसने जो उड़ लेगनी है कि इस्लामिक इस्टेट की खुरासान प्रांथ के आतंकी पाकिस्तान और अफगानितान से जिहाजियों को भरती करते हैं जो कि आगे चलकर भी जो ट्रेन के जाते हैं और उनको आतंकी बनाया जाता है और इन आतंकी बादियों को ने कश्मीर घाटी में भी आतंकी अट्नाओं को अंजाम दिया है और जो पकड़ा गया आतंकी है उन्होंने बता जाए कि उन्होंने नुपूर शर्मा द्वारा धर्म विशेश को लेकर की गई टिपणी से उत्पन विवात के मत्य नजर इस करत्यों को अंजाम देने की योजना बनाई थी यानि पर दोस्तों और जो अभी हाली में इन्हीं आतंकबादी घट्टाओं में एक और सलमान दूश्ती पर सलमान दूश्ती पर भी जो हमला हुआ था लंदन में उनके कारिक्रम में वह जो की जहां पर वो अपना एक प्रोग्राम कर रहेते हैं उनकी जो पुस्तक है जो कि 1988 में प्रकाशित हुई थी उपन्यास दे सेनेटिक वर्सेश को लेकर वो विवात की कारण उन पर हमला हुआ था पर दोस्तों यहां पर देखने हो की बात यहीं कि उस कारिक्रम जो कह तक हमला हुआ था वो करने वाला योग 24 वर्सेश हादी मतार लेबनार मुलका अमेरीकी प्रवशी यानि कि वो लेबनार मुलका था और अमेरीका में रहता था पिन्यास का उसके जिवन पर कोई प्रत्यक्ष्या परोप्स प्रभाव पड़ा होगा फिर भी सिया उग्रवाद के समर्थन होना के जनाते उसने एक अदम उठाया यानि सिया जो एक मुस्लिम समुदाई में दो जो अलग-अलग एक मत हैं उनमें सिया और सुन्या आपको पताई होगा जो जुड़ा हुआ था वा सिया उग्रवाद से जुड़ा हुआ था यानिकि जो उसे जुड़ा हुआ था जिसे कारण जो गटर बनती है उन्होंने सलमान रुष्दी पर अमला किया और उनके विचार दर से प्रभाव करने के लिए इतना प्रभावित हुआ कि उसने अंजाम दिया उस कारी को यानि कि सलमान रुष्दी पर हम लागी इसके अलाबा अंब हम बढ़ते हैं हमारे इसे मोंतोर पर कि हम भारत को किस प्रकार से भारत में यह समस्या जड़यजा ल्मारे कोशिश कर रही है और किस प्रकारí जो भारत अभी तक अपने इसमें आतंगवादी गतिवतियों को रोपने में कारे किया है उस पर और अच्छे तरीके से काम करने की जरूरत है अब यहां देखे तो रूस की सिर्षास्त कूफी आजंसी का कहना है कि मद्येशाई यहां पर आतंगी को अप्रेल में ही तुर्की में आई एस की तरफ से आत्मगाती हमला यानि मानवबाव के रूप में हमला करने के लिए प्रसिक्षित किया गया है यनि तुर्कीया नामस, जाना जाता है और इसको प्रशेक्षित किया गया था अप्रेल में वहत जो भारत में इससके बयान में उसने भारत में सता रूर पाटी है यॉझक जो बीजेपी है उसके पार्टी के बड़े नेता के विरुत आत्मगाता पाद्य हमले की योजनाका परदाफाज भी किया है अब यहां पर सत्ता रूट पार्टी जो सत्ता में मुख्य पार्टी है उसके खिराब की और यहां पर इससे बता चलता है कि दोस्तों कि यह भारती शुरक्षा तंत्र और अधिक योक्सी भरतने का आगा करने वाला वाकिया है अब इसने आई-एस न पर उसे इस के और से आतें के हमने के लिए जरूल चीज़ें मिलने वाली थी उसको यहां पर ही मौया कराने वालत था उपलब्द हूने वाला था सामान, तो इससे यह पता चलता है कि आई-एस के हमारे यहां पर बहुत सारे एजेंट है या फिर उसके इससे व्यक्ति हैं जो आईएस का साथ दे रहे हैं और उसकी खिलाब भी तेज जो उनकी पहचान के लिए भी ऐसे मिशन चलाए जाना चीए ताकि उनकी तेज पहचान हो सके और उनको जल्द से पपड़ाया जा सके अब यहां पर एक तरफ देखने हैं तो रूस की तरफ से मामले में भरपूर स मज गई थी इसी कारण पार्टे जेंचे इस बात से अब थोड़ी सतर्ग हो गई है और इस पर चिंतित भी है कि आईएस मतग की और अगर यहां देखें तो जो पूरों में नुपूर शर्मा वाला टिपणी थी उसकी खिलाब देश बर में भी आतंग फेलाने का प्रयाश है उन्होंने इसकी खिलाब पत्दब आतंगबादी गतिवीदियों को बड़ा बाद यहां फिर लोगों में आकराउस को आतंगबाद की तरफ मोड़ने का पूरा प्रयास किया था और जब बिछले दिनों की राजस्तान की सीमा पर पर यसे आतंगबादी पकड़ा गये थ और से कि अग्षा तर फंडिंग हो रह रही और उस समय कारवाइक की गई दूरा अब यहां पर हम जानते हैं कि आतने की funding कहा से क्या हो रही है और किस परका से प्रभावित कर रही है एनाईये ने पिछले जिनों पटना के धिगा निवासी मौसिन आहमद को दिल्ली में गिरफ्तर किया यानि कि जो पटना का निवासी है मौसिन आहमद उसे दिल्ली से गिरफ्तर किया था इस funding को लेकर आईयेस की अब यहां देखने तो मौसिन में रहने मौसिन भारत में रहने वाले आईयेस के समर्थकों से धन इकटा करता था इस धन को वह क्रिप्टोकरणसी में बदल कर सीरिया इस्थिद आईयेस के आकाउं वो बेज देता था यानि कि वह यहां पर जो जो भी इससे आईयेस से अपनी साहनुभूदी रखते थे या जो भी इसके काईजों में रखते थे उससे वह धन इकटा करता था और फिर उस जो आका अंपने वहाँ पर तुर्की में उनको क्रिप्टोकरणसी में उस धन को बदल कर वहां पर बेज़ देता था जिसी कि वहां पर जो उनको है मतब जो जो धन संबंदी जरूरत हैं वो पूरी की जा सके और जहां पर उनके व्यक्तिव और जो लोग लगे हूं है इस क कि अब इसमें इसके साथ इसके उस अकाउंट का भी पता लगाया गया है जिसमें मोसीन धन बेस्ता था उसका भी पता इसके रिचार धराए जूड़े कई लोग आईस की गतिवीदियो से सामील हो रहे हैं इसका भी पता चला है शुरक्षा एजेंसियों द्वारा और जो ऑन जमिनी इसके लिए काम कर रहे हैं यानि कुछ वोग जो ओन लाइन इसके चला है उसके यह खिला रहे हैं उसके लिए को से देखा हाँ काम कर रहे हैं स्वाछिष और अगयार में की जा रही है यहां पर बहुते measure चला है पी यह बहुत सारी यानि उर्ट्रप्रदेश में भी बहुत सारी जगह उसके जो इससे संवत स्टाबिद हुए हैं और वहाँ पर भी जाट और पढ़ताल की जा रहे हैं और सापयमारी की भी दयारी की जा रही है और आतंक की funding को चोकाने वाले सथ सामने भी आए हैं दोस्तों बहुत सारे और भारत में भी इसलामी आतंक वादी जड़ों को मचबूत बना़े में नीरतं तर शकडी रहे हैं जो इसी funding को बारे मी पता चला है जो BFI यह दोस्तों को हर साल इसमें पता चलाता दोस्तों कि PFI है उसको हर साथ जो साओधी आरब है, कतर है, कुवेद, UAE और भारीन से लगबग 500 करोर रूपए मिल रहे हैं यानि कि आप देख सकते हैं आप 500 करोर रूपए जो उसको पेसे मिल रहे हैं वो किस लिए मिल रहे हैं इसका एनाईय ने पता लगाया और उसमें बहुत सच लिए पता चली है और उसी पर आगे भी झान भी चल रही है एनाईय द्वारा और इसी परिवार को देख रेक के नाम पर अलग-अलग खातों में बेजा जाता था यानि कि जो 500 करोर आते थे उनको परिवार की देख रेक के नाम पर अलग-अलग खातों में बेजा जाता था यानि एक खाते में नहीं बेजा जाता था बलकि अलग-अलग खातों में इस जो BFI की जितने भी सदसी हैं, उनके और उनके रिष्टितारों और उनके परिष्टों के बेंक खाते में पेसा पहुंचाया जाता था, ताकि एक साथ इतनी बड़ी अमाउंट एक खाते में नहीं बेजी जाए, आएने कि एंटी टेजर फंडिंग विंग यह जांच कर रही ह कि यह रकम कहां-कहां खर्च की जाती है, यानि कि फिल्हा जो पता चला है दोस्तों उसमें यह पता चला है, कि इतना पेसा आ रहा था और इतने अक आकांड में जा रहा था, परतु eye-ae अब यह भी पता कर रही हैं कि यह पैसा कहां-कहां जाता था, और किसलिए यू PFI के संकड़नों को जो पेसे बेशती है युवाओं में इसलामी कट्रता फेलाने का काम करते हैं. यानि कि PFI ऐसे कई ऐसे संकड़नों में भी पेसा बेशती है जहां पर ये इसलामी कट्रता को फेलाने का काम करते हैं संकड़न. इसमें अनेक संगड़न मुसलिम युवाओं का ब्रेनवाश कर उन्हें कटर भी बना रहे हैं वर जो पीएफाई है वो मुसलिम विरुधी कतिपई सरकारी नीतियों को चीनहित करती है और उनके विरुध आंदुलनों को उकसाती दथा आंदुलन कारियों पर खुब खर्च विर्धी करती है अब यहां आप देख रहे हों कि आ पीएफाई पीएफाई बहुत जगह आ रहा है तो हो सकता है किसको नहीं पता हो है हम यहां पर देखते हैं दोस्तों पीएफाई के बारे में एक थोड़ी सी हम जानकरी देख लेते हैं कि क्या है पीएफाई दोस्तो पॉपुलर फ्रेंट ओफ इंडिया जैने कि जो मुख्य रूप से पीएफाई के रूप में भी जाना जाता है इस संक्षित रूप में जो भारत का एक चरमपंती इसलामिक गटबंदन है अब इसको गटबंदन के कहते हैं हो तुकि हम अच्छे कारियों के लिए घटा हुए है और मतलब यह कहते हैं कि मतलब सोतंत्रा न्याय और सुनीचित करने के लिए सशक्त बनाने के लिए प्रतिबद स्वयम को कहते हैं परन्तु जो 2006 में नेशनल परन्तु जो सरकार है उसके दवारा राष्ट विरुदियों और सामाजी गति वीडियों में शामिक होने का आरव इस पर लगाया गया है 2006 में दोस्तों नेशनल डेवलोप्मेंट फ्रंट के उत्रातिकारी के रूप में इसे गतित किया गया था और इसकी बहुत सारे विंग्स भी है दोस्तों जिसमें की राष्ट्री महीडा मोर्चा और केंपस फ्रंट ओफ इंडिया सहीद समाच के विविन वर्गों को पूरा करने के लिए संकडन के पास विविन विंग है इसमें दोस्तों केरल और करनाटक अक्सर बिएफाई के संग परिवार की कारिकरताओं के बीच इनसे जड़बे होती रही और इन पर बहुत सा दोस्तों के पूलीज द्वारा घातक हतियार बण पारोत तलवारे भी मिली है जंक पर तलीबान और अलकाई जैसे आधमबादी संकड़नों के साथ संबंथ होने के कई आरोपी दगाया गए है हालागि इसमें एक बाद यह है दोस्तों की 2012 में जो केरल सरकार द्वारा प्रतिमत लगा दिया गया था दोस्तों एक छोटी सी जानकर की प्रतिमत लगा दिया गया था बाते सामने आई है कि जो 500 करोड की फंटिंग होती है 500 उसमें यहां बहुत सारे इसे संगटनों को भेजता है पीएफ़ाई पेसे जो की एक कटरपंती इस्लामिक संगटन है और युवाँ को ब्रेन वोश कर रहे हैं और कटरपंता फेला रहे है अब जेल में बंद आतंगव करा दी है जेल में बंद उनके कानोनी लड़ाई में भी ये खर्चा मोया करा दी है और इडी ने इसी साल जून में मनी लॉंटरिंग का मामला दर्च करते हुए PFI और उसके एक सायोगी संगटन के 33 बेंग खाते सेल किये है जानिकि इडी ने भी इसी साल जून में जो कि नाक के नीचे इसा देश द्रोई सर्डियन्त किया जा रहा है या भी एक मुझ्य सवाल है कि किसे बिहार में केरल में और जब ये कारी हो रहे हैं और अन्य राज्य में भी जहां पर ये संगठन इसे कारी कर रहे है फिर भी अंजान के से इस लिए जो अंदर कमिया है शा प्रसेशन की नजर से बचते आ रहे हैं और जो कमिया है अगर जो कमिया हो रही है इन चीजों में उनको पूरा किया जाना चाहिए और शड़ी अंत्र के मामलों पर राज ये प्रसेशन को पूरी नजर रखनी चाहिए उसी के साथ दोस्तो जो अबे जून जुलाई में गटना हो थी उसी बाद यहां मुद्दा सफस्सuciones आता उटाता फूलवारी शरीष मोटूल भी कहा जाता है उसमें जो पूलवारी शरीष मोटूल में पीफाय का या मुझी रूप से पड़ता encouraging ह svata और उसी आ उसी की चाहि परतल टेक्जी से शुरू हुई है इसलिए और इसी के उपर जो चांच एजेंसिया है वो आके भी काहिटी कर रही है और जो इसी के अंदर और तहरे तक जाने की कोशिश भी कर रही है उसके अलाबा दोस्तों जो कुछ उधारण है जो हमें बताते हैं कि लोकतांत्रिक देशा में धर्म और राज्य को पूरी तरह से अलग रखने के बावजुद अब यहां पर दोस्तों कुछ ऐसे भी है कि हम किस लिए इसमें असफल हो रहे हैं तुस्य कुछ कारण भी है कि कि इसलिए फेल रहा है उसके बहुत सारे काराण है दोस्तों जिसमें यह है कि राष्टी और विश्व इस तर पर घटित होने वाली घटना है इस पर ही संकेत दे रही है कि वर्तमान में जो सम्भाई के मातर कुछ उधारण है जो यह बता रहे हैं कि लोकतांत्रिक देशों मे जो धर्म को राजु को अलग रखा जाता है यानि राजी का कोई धर्म नहीं होता इसा मान जना जाता है उसमें जो राजु को रखने के बाउजु जो व्यक्तिकत तोर पर धर्म को लेकर अतिवादी सोच जो है जिन लोगों की और राजु की लोकतांत्रिक व्यवस्ता को प्रभावित करती है यानि कि ऐसी कुछ उतारन है जो इस इन सीचों को प्रभावित कर रहे हैं लोगतांत्रिक देश्व में भी और जो तकनिक के बढ़ते प्रोज़क्ट से भी यह अत्वादी विचार एक इस्तान से दूसरी इस्तान पर भी महुच रही है और प्रभावित हस्तान कर रहे है यानि कि इन तकनिकों के मादम से ये लोग जो अपने विचार है उनको और जो अतिवादी विचार है उनको अपनी एक पीड़ से दूसरी पीड़ी की तरफ भी उसको हस्तान तरित कर रहे है ताकि उनके बाद भी यह कारीत लगा रहे है इसके लिए जब और जो एजेंसिया हैं उनको भी इसमें थोड़ी समवेधानिक मजबूती और धाजागत मजबूरी मजबूती प्रदान की जानी चाहिए ताकि वह आपना कारी आसानी से कर सके और जल्द से जल्दी ऐसे आधागवाति गति बीद्यों को देश में फेलने से या फिर कहीं पर अंतराष्टी इस्तर पर हो एसे एजेंसिया बनाने चाहिए ताकि वह इन संकड़ानों का परदाफास कर सके और जो इनको फंडिक हो रहे हैं उनको भी रोग सके जिस प्रकार की एना ये ना भी ये भाई के बारे में जो परदाफास किया है उसमें पता चला है तो इसलिए आतंग पर प्रहार करने के लिए मुख्य रूप से एक निर्णाय के रंडिती तैयार की जानी चाहिए जो कि देश में फेल रहे है इस आतंग बात को या फिर जो भी ये आईयस के अपने मंशाय है उनको हम रोग सके और उनको कम कर सके ताकि देश में धार्मिक सोहर्द बन रहे और जो कटरपंती विचारत आ रहा है उसको समाज में फेलने से रोका जा सके तिस साथ हमने देखा किस प्रकार से फंडिंग हो रही थी यहां पर इस लेक में पूरे में और किस प्रकार से पीएफाइस में लूडा हुआ है अन्य देशों से किस प्रकार जो हमारी यह वीडियो यहीं पर खतम होता है दोस्तों अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टोपिक पर तब तक के लिए धन्यवाद